हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 2nd की worksheet number 139, जो कि 22 दिसंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों English. और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे English की टेक्स्ट बुक मैरी गोल्ड से यूनिट 8, जिसका नाम है I am the Music Man. तो बच्चों, सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे एंड class 2 के सामने आप अपना सेक्शन ए, बी या फिर सी जो भी सेक्शन है वो लिखेंगे। तो चलिए इस वर्कशीट को हम स्टार्ट करते हैं। Good morning lovely children, hope you are safe and sound. उम्मीद है कि आप सभी सेफ होंगे और <clears throat> अच्छे होंगे। In the poem I am the Music Man, the Music Man came from a very far place. तो बच्चों, इस पोम में जो Music Man है वो बहुत दूर से आया था। You now know that a music man और musician is a person who plays music. तो Music Man या फिर म्यूजिशियन वो इंसान होता है जो कि म्यूजिक प्ले करता है। Music helps to calm our mind. और म्यूजिक क्या करता है? हमारे दिमाग को शांत करता है। Children, many people in our life help us. For example, a teacher teaches you many new things. तो बच्चों, हमारी लाइफ में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हमारी हेल्प करते हैं और उसका एक एग्जाम्पल टीचर हैं, क्योंकि टीचर हमें बहुत सारी अलग-अलग चीज़ों को सीखने में हेल्प करते हैं। Now given below are the pictures of a few our helpers. तो नीचे कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं जिसमें बता रखे हैं कि वो कौन से लोग हैं जो हमारी हेल्प करते हैं अलग-अलग सिचुएशंस में। Read the question and tick correct the, uh, tick the correct picture. तो यहाँ पे हमें कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं और इन पिक्चर के ऊपर कुछ स्टेटमेंट दे रखी हैं। तो हमें क्या करना है कि उस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जो करेक्ट आंसर है उस पर टिक करना है। जैसे कि फर्स्ट स्टेटमेंट है who helps to put out our fires. तो जो अगर मान लो कहीं आग लग गई है तो उसको बुझाने का काम कौन करता है? तो वो करते हैं फायर फाइटर्स। ठीक है। सेकेंड है who grows food for us. तो हमारे लिए खाना कौन उगाता है खेतों में? तो वो है option B farmer. C part में हमसे पूछा है who drives the big truck. Big truck कौन ड्राइव करता है, कौन चलाता है? तो वो है ड्राइवर। नेक्स्ट है who mends our shoes. हमारे शूज़ कौन बनाता है बच्चों? तो वो है कॉबलर। ठीक है।
नेक्स्ट है हु सिंग्स सॉन्ग्स. तो सॉन्ग कौन गाता है? तो वो होते हैं सिंगर। एंड नेक्स्ट है हु डिलीवर्स आवर मेल. तो हमारे घर तक हमारी चिट्ठियाँ कौन हमें पहुंचाता है? तो इसका आंसर आएगा बच्चों पोस्ट मैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है टॉक टाइम, और यहाँ पे हमें एक पिक्चर दी हुई है। इस पिक्चर में देखो बच्चों एक डक है और इसके दो बेबीज़ हैं। तो आपको ये सोचना है कि आपस में ये क्या बातें कर रहे हैं। इनकी बात को आप ज़ोर ज़ोर से बोलेंगे और फिर अपनी कॉपी में लिखेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम देख लेते हैं कि ये क्या बातें कर रहे हैं। तो बच्चों इस पिक्चर में ये जो बेबी है वो बोलता है I am not able to swim, मैं स्विम नहीं कर पा रहा हूँ, यानी मैं तैर नहीं पा रहा हूँ। तो सेकंड बेबी बोलता है माँ save him, he is drowning, माँ इसको बचाओ ये डूब रहा है। तो माँ बोलती हैं डोंट अफ्रेड, डरो मत, I am here to help you, मैं यहाँ पे हूँ तुम्हारी हेल्प करने के लिए। ठीक है बच्चों, चलो आगे देखते हैं। बच्चों अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों के साथ श्रम की महत्ता के विषय पर बातचीत कीजिए तथा समझाइए कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता है। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी English की वर्कशीट एंड आई होप आप सभी को ये वर्कशीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.